इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको Solar Charge Controller कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए, Solar Charge Controller जो है बहुत तरह के होते हैं। आपके सामने सभी का इमेज यहाँ पर शो कर रहा है। इतने तरह के होते हैं Solar Charge Controller कि हमें जब भी खरीदना होता है और जब भी हम इसके बारे में सोचते हैं तो हमारे मन में कई सारे कन्फ्यूजन होने लगते हैं कि इन सभी में से हम किसको खरीदें, कौन सी हमारे लिए बेस्ट है और किसको हमें खरीदना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम आपको एकदम क्लियर सब कुछ समझाने वाले हैं कि आपके सोलर पैनल के लिए कौन सा Solar Charge Controller बेस्ट रहेगा। और हाँ गाइस, सोलर पैनल से रिलेटेड या फिर कंट्रोलर से रिलेटेड अगर हम कोई वीडियोस बनाते हैं तो उस पर कमेंट जरूर आता है कि सर हमारे पास इतने वाट का सोलर है तो हम कौन सा Solar Charge Controller खरीदें। किसी का कमेंट रहता है कि हम 20 एम्पियर का Solar Charge Controller खरीदें कि 10 एम्पियर का Solar Charge Controller खरीदें। कोई अलग कमेंट करता है कि हम दो बैटरी यूज़ कर रहे हैं और 500 वाट का सोलर सिस्टम यूज़ करते हैं तो हम कौन सा चार्ज कंट्रोलर खरीदें। तो आज के ये वीडियो देखने के बाद आपके, आपके सारे सवाल का जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा कि आपको Solar Charge Controller कौन सा खरीदना चाहिए। तो सबसे कम दाम का जो Solar Charge Controller है ये आपके स्क्रीन पे शो कर रहा होगा और इसकी प्राइस जो है लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास में है। और ये Solar Charge Controller जो है इसमें का आप 10 एम्पियर वाला भी खरीद सकते हो और 20 एम्पियर वाला भी खरीद सकते हो दो सौ रुपये एक्स्ट्रा पेमेंट करके। जैसे अभी इसकी प्राइस जो है पाँच सौ चौवन रुपये दिखा रहा है, तो आपको 20 एम्पियर वाला जब खरीदोगे तो आपको 600 से 700 रुपये में आपको आसानी से मिल जाएगा। और ये वाला आपको Solar Charge Controller तब खरीदना चाहिए 200 वाट तक का अगर आप यूज़ करते हो तो ये वाला Solar Charge Controller आप आराम से खरीद सकते हो, जो कि मैक्सिमम इसकी कैपेसिटी 10 एम्पियर है। 20 एम्पियर वाला अगर आप खरीदना चाहते हो तो आपके पास कम से कम 400 वाट का सोलर सिस्टम होना चाहिए। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएंगे वीडियो के एंड में कि आपको Solar Charge Controller कौन सा खरीदना है। दूसरे नंबर पे हम आपको बता देते हैं कि इसी के जस्ट ऊपर है एक और Solar Charge Controller जो कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पे दिख रहा होगा। और इसकी कैपेसिटी जो है 10 एम्पियर की भी है, 20 एम्पियर की भी है और 30 एम्पियर की भी, 40 एम्पियर की भी है। इसको भी आप आराम से खरीद सकते हो। ये जो Solar Charge Controller है इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स दिए गए होते हैं और यही Solar Charge Controller जो है हम अपने सोलर के साथ यूज़ करते हैं। और इसके बारे में अगर आप डिटेल में वीडियो चाहते हो कि इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स है तो हमने स्टेप बाय स्टेप सारा वीडियोस बनाया हुआ है। सभी को देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हो। तो इस Solar Charge Controller के बारे में अगर हम बात करें तो प्राइस के अनुसार ये Solar Charge Controller काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल भी है और आपके सोलर पैनल के लिए बेस्ट भी है। अब इसके बाद आता है दोस्तों M P P T solar charge controller जो कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। ये Solar Charge Controller जो है थोड़ा सा कॉस्टली आता है। इसकी जो हम प्राइस की बात करें तो 5000 से शुरुआत हो जाता है और आप ऊपर 20,000 25,000 तक भी जा सकते हो। लेकिन दोस्तों इसका हम आपको प्राइस दिखा देते हैं, पाँच हज़ार आठ सौ उनचास रुपये इसका प्राइस है और ये मैक्सिमम 40 एम्पियर तक सपोर्ट करता है। इसके अलावा भी अगर आप 50 एम्पियर चाहिए, 60 एम्पियर चाहिए तो आपको ईजिली मिल जाएगा। जितनी बड़ी आप कंट्रोलर लोगे उतना ही बड़ा अमाउंट रहेगा। तो ये 12 वोल्ट बैटरी के लिए भी है और 24 वोल्ट बैटरी के लिए है। हालांकि दोस्तों उसमें जो हमने दो Solar Charge Controller के बारे में जो हमने पहले बताया हुआ था उसमें भी 12 वोल्ट के लिए भी आती हैं और 24 वोल्ट के लिए भी आती हैं। तो आपको अगर खरीदना है तो इन तीनों में से किसी एक को कौन सा खरीदना है ये हम आपको बता देते हैं।
देखिए गाइस, अगर आप कोई बड़ा सोलर सिस्टम यूज़ करते हो, जैसे 500 वाट से अगर आप कोई ज़्यादा का सोलर सिस्टम यूज़ करते हो, तब आपको MPPT solar charge controller का इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। जैसे कि अगर आप 500 वाट का सोलर सिस्टम यूज़ करते हो या फिर एक एक किलो वाट का सोलर सिस्टम यूज़ करते हो, दो किलो वाट का सोलर सिस्टम यूज़ करते हो, तो आपको MPPT solar charge controller इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स भी आते हैं और एक एक फीचर्स के बारे में आप जानना चाहते हो तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आप 500 वाट से नीचे का कोई सोलर सिस्टम यूज़ करते हो, जैसे 500 का भी अगर हो गया, 400 का भी हो गया, एक सौ सौ वाट का हो गया, 200 वाट का हो गया, सभी में से अगर आप किसी को यूज़ करते हो तो आपको सेकंड नंबर पे जो हमने आपको बताया था ये वाला Solar Charge Controller, आपको इसको इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए गाइस, हम यूज़ करते हैं 100-100 वाट का दो सोलर पैनल और हम इसी Solar Charge Controller को इस्तेमाल करते हैं और काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी करता है। जैसे कम प्राइस में ये अवेलेबल हो जाता है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। जैसे कि अगर आप सभी फ़ायदे के बारे में जानना चाहते हो तो सभी वीडियोस को आपको देखना पड़ेगा। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा, अगर आप बड़ी सिस्टम यूज़ कर रहे हो सोलर पैनल का तो आपको MPPT solar charge controller लेना चाहिए। अदरवाइज अगर आप 500 के नीचे का कोई सोलर सिस्टम यूज़ कर रहे हो तो आपको ये वाला Solar Charge Controller लेना चाहिए। तो ये भी मैं आपको बता दूं कि आपको कितने एम्पियर का Solar Charge Controller लेना चाहिए। तो देखिए, ये सब कुछ डिपेंड करता है कि आपका सोलर सिस्टम का आउटपुट सप्लाई कितना है। अगर आपका सोलर पैनल 10 एम्पियर से नीचे में ही आउटपुट सप्लाई करता है, जैसे 8 एम्पियर 9 एम्पियर आउटपुट सप्लाई करता है, तब आप 10 एम्पियर का Solar Charge Controller ले सकते हो। अदरवाइज अगर आपका सोलर पैनल 10 एम्पियर से 11 एम्पियर भी अगर आपको आउटपुट सप्लाई देता है, तब आपको 20 एम्पियर का लेना पड़ेगा। कुछ इस तरह से आपको खरीदना चाहिए ताकि आपका Solar Charge Controller पे ओवरलोड ना पड़े और आपके Solar Charge Controller सेफ भी रहे और आपकी बैटरी को भी सेफली चार्ज कर सके। I hope कि इस वीडियो में आपको सारा जानकारी मिल गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है Solar Charge Controller से रिलेटेड या फिर सोलर इन्वर्टर बैटरी से रिलेटेड, तो हमें कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।